दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, RAILWAY, PSC, POLICE, TEACHER exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, current affairs के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सामने हो मंजिल तो रास्ते ना मोड़ना, जो भी मन में हो वो सपना मत तोड़ना। कदम कदम पर मिलेगी मुश्किल आपको, बस सितारे छूने के लिए ज़मीन मत छोड़ना। Good morning friends, welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है 28 दिसंबर और स्टार्ट करते हैं आज के current affairs. पहला क्वेश्चन है हमारा, आर्थिक पूंजी ढांचे की समीक्षा समिति के अध्यक्ष कौन होंगे? दोस्तों आर्थिक पूंजी ढांचे की समीक्षा समिति के अध्यक्ष होंगे बिमल जालान, यानी कि इसका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों आपको बता दें कि भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने सरकार के परामर्श से केंद्रीय बैंक के आर्थिक पूंजी ढांचे की समीक्षा के लिए 6 सदस्यीय समिति का गठन किया है और रिजर्व बैंक के जो पूर्व गवर्नर हैं बिमल जालान इस समिति के अध्यक्ष होंगे। ठीक है, आपको बता दें कि आर्थिक मामलों के सचिव सुभाष चंद्र गर्ग, आरबीआई के उप गवर्नर एन एस विश्वनाथ और आरबीआई के दो बोर्ड सदस्य समिति के अन्य सदस्य होंगे इसमें। ठीक है, तो आर्थिक पूंजी ढांचे की समीक्षा के लिए इस समिति के अध्यक्ष कौन होंगे? रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर बिमल जालान, ऑप्शन बी। दोस्तों यहाँ पे आरबीआई की बात हो रही तो आपको बता दें कि आरबीआई का स्थापना कब हुई थी? 1 अप्रैल 1935 में आरबीआई की स्थापना हुई थी और इसका राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? हिल्टन यंग आयोग की अनुशंसा पर आरबीआई का राष्ट्रीयकरण हुआ था 1 जनवरी 1949 में। ठीक है, ये आपको याद रखना है। आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ये मुंबई में है। आरबीआई के प्रथम गवर्नर कौन थे? सर ओसबॉर्न स्मिथ थे। ठीक है, रिजर्व बैंक का कार्य क्या है दोस्तों? साख नियंत्रण करना, विदेशी विनिमय पर नियंत्रण करना, सरकार एवं बैंकों के बैंक के रूप में कार्य करना। और अभी हाल में आरबीआई के जो नए गवर्नर बने दोस्तों वो हैं शक्तिकांत दास। तो ये आप जरूर याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लेटेस्ट आरबीआई के नए गवर्नर बन गए शक्तिकांत दास। ठीक है, तो इतने सारे आप पॉइंट जरूर याद रखिएगा, आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी डेली वीडियोस मिलती रहे। टार-, इस वीडियो में दोस्तों लाइक का टारगेट है 20,000 का। दोस्तों फटाफट वीडियो को लाइक करके आपका सपोर्ट जरूर मिलना चाहिए। अगला क्वेश्चन हमारा, अंटार्कटिका में किसी भी प्रकार की सहायता के बिना सोलो ट्रैक पूरा करने वाली पहला व्यक्ति कौन बन गया है? दोस्तों अंटार्कटिका में किसी भी प्रकार की सहायता के बिना सोलो ट्रैक पूरा करने वाले पहले व्यक्ति बन गए हैं कॉलिन ओ ब्रैडी।
यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, एक अमेरिकी साहसिक कॉलिन ओब्रेडी किसी भी प्रकार की सहायता के बिना अंटार्कटिका में एकल ट्रैक पूरा करने वाले पहले व्यक्ति बन गए हैं। दोस्तों, उन्होंने अंटार्कटिका को पार करने के लिए लगभग 1000 मील यानी 1600 किलोमीटर का सफ़र तय करने में उन्हें चौवन दिन 54 डेज़ लगे हैं। और वह प्रशांत महासागर के रॉस आइस शेल्फ पर अंतिम बिंदु पर पहुँचे। ठीक है? देखिए दोस्तों, उन्नीस सौ छियानवे संतानवे में एक नॉर्वेजियन खोजकर्ता बोर्ज ओसलैंड ने अंटार्कटिका को पहली बार अकेले पार किया था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये करंट अफेयर्स क्वेश्चन हो जाता है। अंटार्कटिका में किसी भी प्रकार की सहायता के बिना सोलो ट्रैक पूरा करने वाला पहला व्यक्ति कौन बन गया? कॉलिन ओ ब्रैडी, ये अमेरिका के हैं। ठीक, उन्होंने सोलह किलोमीटर का सफ़र तय किया है, चौवन दिन उनको टोटल लगे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेपाल ने अपने नागरिकों द्वारा भारत में भारतीय मुद्रा खर्च करने पर कितने लाख रुपए तक की मासिक सीमा लागू कर दी है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एक लाख रुपए तक। दोस्तों आपको बता दें पच्चीस दिसंबर को नेपाल ने अपने नागरिकों द्वारा भारत में खर्च राशि पर एक मासिक सीमा लगा दी है, एक लिमिट बना दी है, ठीक है। और नेपाली नागरिक भारत में वस्तुओं और सेवाओं के लिए भुगतान करते समय हर महीने एक लाख रुपए से अधिक खर्च नहीं कर पाएंगे, मतलब एक लाख की लिमिटेशन बना दी गई है। और यह नीति नेपाली बैंकों के प्रीपेड क्रेडिट और डेबिट कार्डों पर लागू है। नेपाल के चालू खाते के घाटे से निपटने के लिए यह निर्णय लिया गया है, तो आप याद रखिएगा। नेपाल की बात करें दोस्तों, नेपाल की कैपिटल क्या है? काठमांडू है। नेपाल की करेंसी क्या है? नेपाली रुपया है। वर्तमान में नेपाल के प्रेसिडेंट कौन है? विद्या देवी भंडारी हैं। पीएम कौन है? के पी शर्मा ओली हैं। ये जितने भी आपको मैं पॉइंट बताता हूँ इनको आप नोट करते चलिए, याद जरूर रखेंगे, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों, आंध्र प्रदेश के लिए उच्च नए उच्च न्यायालय के निर्माण के साथ देश में वर्तमान में कितने उच्च न्यायालय हो गए हैं? दोस्तों वर्तमान में उच्च न्यायालय हो गए ट्वेंटी फाइव, ठीक है, हाई कोर्ट ट्वेंटी फाइव। दोस्तों आपको बता दें कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस से आंध्र प्रदेश के लिए एक अलग उच्च न्यायालय के आदेश जारी किए हैं, ठीक है। और हैदराबाद में स्थित उच्च न्यायालय अब तो तेलंगाना का हाई कोर्ट बन जाएगा। और दोस्तों आपको बता दें कि आंध्र प्रदेश के लिए उच्च न्यायालय के निर्माण के साथ देश में पच्चीस ट्वेंटी फाइव हाई कोर्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो ये आपको जरूरी फैक्ट याद रखना है। और आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय अमरावती से कार्य करेगा, कहाँ से? अमरावती से, ठीक है। तो वर्तमान में भारत में कितने हाई कोर्ट हो जाएंगे उच्च न्यायालय? पच्चीस, ट्वेंटी फाइव, अभी तक चौबीस थे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में किसने महत्वाकांक्षी जिला परियोजना की दूसरी डेल्टा रैंकिंग जारी की है? दोस्तों हाल ही में महत्वाकांक्षी जिला परियोजना की दूसरी डेल्टा रैंकिंग जारी की है नीति आयोग ने, ठीक है। नीति आयोग, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? ये आपको कई बार बताया हूँ, national institution for transforming India, ठीक है। ये कई बार पूछा गया है। नीति आयोग के वर्तमान में सीईओ कौन है? सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं अमिताभ कांत। नीति आयोग का वर्तमान में वाइस चेयरमैन कौन है? तो ये हैं डॉक्टर राजीव कुमार। और नीति आयोग का चेयरमैन कौन होता है? भारत का प्रधानमंत्री होता है, वर्तमान में मोदी जी हैं। दोस्तों, नीति आयोग की स्थापना हुई थी एक जनवरी 2015 में। योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग की स्थापना की गई थी, ठीक है? तो आपको याद रखना है। और दोस्तों, आपको बता दें कि ये रैंकिंग एक जून दो हज़ार अठारह और इकतीस अक्टूबर दो हज़ार अठारह के बीच जिलों द्वारा वृद्धिशील प्रगति को मापेगी। दोस्तों, इसमें जिलों को स्वास्थ्य और पोषण, शिक्षा आदि जैसे मानदंडों पर रैंक किया गया है। तो हाल ही में किसने महत्वाकांक्षी जिला परियोजना की दूसरी डेल्टा रैंकिंग जारी की है? ये की है नीति आयोग ने। नीति आयोग से रिलेटेड सारे आप पॉइंट जरूर याद रखेंगे। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, किसे 26 दिसंबर 2018 को औपचारिक रूप से ICC cricket hall of fame में शामिल किया गया? ICC cricket hall of fame में शामिल किया गया रिकी पोंटिंग को। दोस्तों, आपको बता दें कि ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान रिकी पोंटिंग को औपचारिक रूप से 25 दिसंबर को आईसीसी यानी international cricket council hall of fame में शामिल किया गया है। ठीक है, आपको बता दें कि उन्हें जुलाई 2018 में पूर्व भारतीय कप्तान राहुल द्रविड़ के साथ आईसीसी हॉल ऑफ फेम में नामित किया गया था। और यह औपचारिक रूप से ICC cricket hall of fame में शामिल होने वाले हुए ऑस्ट्रेलिया के 25वें क्रिकेटर है। ठीक है, 25वें ऑस्ट्रेलिया क्रिकेटर है। वह तीन बार के आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप के विजेता हैं और जिसमें से वह दो बार टीम के कप्तान भी थे। ठीक है, इनकी कप्तानी में दो बार ऑस्ट्रेलिया जो है वर्ल्ड कप जीत चुकी है। छब्बीस दिसंबर दो हज़ार अठारह को औपचारिक रूप से ICC cricket hall of fame में शामिल किया गया। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान रिकी पोंटिंग, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, एकीकृत रक्षा स्टाफ के उप प्रमुख के रूप में किसने पदभार संभाला है? दोस्तों, एकीकृत रक्षा स्टाफ के उप प्रमुख के रूप में पदभार संभाला है एयर मार्शल राजीव सचदेवा, यानी कि इसका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, और दोस्तों इससे पहले वह तिरुवनंतपुरम में दक्षिणी वायु कमान मुख्यालय में वरिष्ठ वायु कर्मचारी अधिकारी थे। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। एकीकृत रक्षा स्टाफ के उप प्रमुख के रूप में किसने पदभार संभाला? एयर मार्शल राजीव सचदेवा। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, ट्रेन एट्टीन का पहला परीक्षण बरेली और किस शहर के मध्य, रेलवे खंड के मध्य किया गया है? तो ये किया दोस्तों मुरादाबाद, बरेली। आपको बता दें ट्रेन एट्टीन अब आधिकारिक रूप से भारत की सबसे तेज ट्रेन बन गई है। ठीक है, और इस परीक्षण के दौरान दोस्तों 180 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से संचालन किया है। ट्रेन एट्टीन का पहला परीक्षण दोस्तों बरेली मुरादाबाद रेलवे खंड पर किया गया। ठीक है, बरेली मुरादाबाद। ट्रेन एट्टीन भारत की पहली स्वदेशी रूप से निर्मित इंजन रहित ट्रेन है। इसे चेन्नई स्थित इंटीग्रल कोच फैक्ट्री द्वारा बनाया गया था।
और दोस्तों यह प्रीमियम शताब्दी एक्सप्रेस की जगह लेगी। तो जितने मैं आपको पॉइंट बता रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत की पहली स्वदेशी रूप से निर्मित इंजन रहित ट्रेन कौन सी हो गई? ट्रेन एट्टीन। और आधिकारिक रूप से भी भारत की सबसे तेज ट्रेन कौन सी हो गई? ट्रेन एट्टीन। ठीक है, तो ये आपको ये इतने पॉइंट जरूर याद रखना है। भारत की सबसे तेज ट्रेन ट्रेन एट्टीन और इंजन रहित ट्रेन और स्वदेशी निर्मित ट्रेन एट्टीन, और कहाँ से तैयार किया गया है? चेन्नई स्थित इंटीग्रल कोच फैक्ट्री द्वारा। तो ये आप फैक्ट जरूर याद रखिए। चलिए फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू नायडू जी द्वारा किसे चैंपियन ऑफ चेंज पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये किया दोस्तों एन एन बीरेन सिंह को, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों मणिपुर के जो सीएम हैं एन बीरेन सिंह को 26 दिसंबर को उपराष्ट्रपति जो हैं एम वेंकैया नायडू जी द्वारा चैंपियन ऑफ चेंज पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ठीक है, चैंपियन ऑफ चेंज पुरस्कार उन्हें दोस्तों पूर्वोत्तर राज्य में शासन में परिवर्तन लाने के लिए उनके अनुकरणीय नेतृत्व के लिए सम्मानित किया गया। और इस पुरस्कार के चयन निर्णायक मंडल का नेतृत्व भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश के जी बालकृष्णन और सुप्रीम कोर्ट की पूर्व न्यायाधीश सुधा मिश्रा ने किया था। ठीक है, तो उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी द्वारा किसे चैंपियन ऑफ द चेंज पुरस्कार पर सम्मानित किया गया? तो मणिपुर के सीएम एन बीरेन सिंह को। देखिए दोस्तों भूपेश बघेल ये वर्तमान में छत्तीसगढ़ के नए सीएम बने हैं। ठीक है, भूपेश बघेल। और नीतीश कुमार हैं बिहार के सीएम। ठीक है, चलिए, और असम के सीएम कौन है? सर्बानंद सोनोवाल। हमारा अगला क्वेश्चन है, छब्बीसवीं राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ओडिशा में। ठीक है, छब्बीसवीं राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन किया गया ओडिशा में। देखिए दोस्तों ओडिशा के सीएम है नवीन पटनायक जी, इन्होंने भुवनेश्वर में छब्बीसवीं राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन किया है। और यह कार्यक्रम बच्चों को उनकी रचनात्मकता और विज्ञान नवाचार में क्षमता दिखाने के लिए एक मंच प्रदान करेगा। इस आयोजन को National Council for Science and Technology Communication का समर्थन प्राप्त है। तो राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन कहाँ किया गया? ओडिशा में। ओडिशा कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर है। ओडिशा के वर्तमान सीएम है नवीन पटनायक। ओडिशा के वर्तमान गवर्नर कौन है? गणेशी लाल है। ठीक है, तो ये आप फैक्ट जरूर याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, तीसरे द्विजिंग महोत्सव का उद्घाटन कहाँ किया गया? दोस्तों तीसरे द्विजिंग महोत्सव का उद्घाटन किया गया असम में। ठीक है, देखिए दोस्तों असम में चिमांग जिले में एई नदी के किनारे 27 दिसंबर को तीसरे द्विजिंग महोत्सव का उद्घाटन किया गया। और यह महोत्सव असम पर्यटन विभाग, असम पर्यटन विकास निगम और बोडोलैंड पर्यटन द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया जा रहा है। ठीक है, यह महोत्सव बोडोलैंड प्रादेशिक क्षेत्र जिलों जैसे कि कोकराझार, चिरांग, बस्का और उदलगुरी के समकालीन आकर्षणों पर केंद्रित होगा। ठीक है, तो तीसरे द्विजिंग महोत्सव उद्घाटन कहाँ किया गया है? किया गया असम में। ठीक, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा था आपसे, भारत की सबसे लंबी रेल सह सड़क पुल बोगीबील पुल का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो ये किया गया दोस्तों असम में, यानी कि इसका ऑप्शन ए करेक्ट था। ठीक है, सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और काफ़ी डिटेल में लिखा था। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का क्वेश्चन क्या है जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। आज का सवाल है हमारा, किसने मोहम्मद रफ़ी पुरस्कार दो अठारह जीता है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप कल की वीडियो देखेंगे तो आपको आंसर पता हो, नहीं देखें दोस्तों जैसे जहाँ पे प्ले होगी जरूर देख लें। और ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे, बहुत कम लोग कमेंट करते हैं, व्यूज़ तो आते हैं पर कमेंट नहीं करते। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग आज कम से कम दो हज़ार कमेंट्स आना चाहिए। आप लोग एक्टिव रहिए। ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। टारगेट लाइक से बीस हज़ार, फटाफट लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे दोस्तों। और दोस्तों मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।